जय माता दी दोस्तों, आज हम बात करेंगे Singh rashi वालों के लिए 23 सितंबर बुधवार का दिन कैसा रहने वाला है। आइए शुरू करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि और ज्येष्ठा नक्षत्र। सूर्य इस समय कन्या राशि में रहने वाले हैं और वहीं चंद्रमा वृश्चिक राशि में। ऐसे में आज का दिन आपका कैसा रहने वाला है, आज हम बात करेंगे आपकी फैमिली के बारे में, दाम्पत्य जीवन के बारे में, आपकी लव लाइफ के बारे में, स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा के लिए, बिजनेस व्यापार के लिए, जॉब के लिए, फाइनेंशियल स्थिति के लिए और अंत में बात करेंगे उपाय की। साथ ही बात करेंगे शुभ समय और राहु काल की। राहु काल में किसी भी शुभ काम की शुरुआत भूलकर भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो काम आपके पूरे नहीं हो पाते हैं। सबसे पहले बात करें आपकी फैमिली के बारे में, तो आज का दिन आपकी फैमिली को लेकर बेहतर कहा जा सकता है। आज के दिन आपकी फैमिली में रिश्तेदारों का आना हो सकता है, जिससे आपकी फैमिली का माहौल बहुत ही बेहतर हो जाएगा। और साथ ही आज आप अपने फैमिली से रिलेशन को मजबूत करने की कोशिश करें। आज के दिन आपकी फैमिली में जो लोग आपसे नाराज हैं, उससे नाराजगी दूर करने की कोशिश करें, अपने रिलेशन को मजबूत करने की कोशिश करें। आज का दिन आपकी फैमिली को लेकर बेहतर कहा जा सकता है। बात करें आपके दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन को लेकर आज का दिन बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है। आपके और आपके साथी के बीच रिलेशन बहुत ही मधुर रहने वाले हैं, बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं। आज के दिन आप अपने साथी के साथ कहीं मार्केटिंग के लिए जा सकते हैं, कहीं घूमने जा सकते हैं। वहीं आज के दिन आपकी संतान को लेकर भी सब कुछ बेहतर देखने को मिल रहा है। बात करें आपकी लव लाइफ की, तो लव लाइफ को लेकर आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। आज के दिन आपकी लव लाइफ में किसी तरह की कोई परेशानी उत्पन्न नहीं होगी। बात करें आपके स्वास्थ्य की, तो स्वास्थ्य को लेकर आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है, लेकिन फिर भी आप इस समय अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। योगा, मेडिटेशन, प्राणायाम, एक्सरसाइज, इन चीजों को अपने जीवन में शामिल करें, जिससे कि आप स्वस्थ रहें, फिट रहें। बात करें आपकी शिक्षा की, तो शिक्षा के लिए आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। आप नया कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, अध्ययन अध्यापन के लिए नया रूटीन तैयार कर सकते हैं, नए तौर तरीकों में बदलाव करने की कोशिश करें। शिक्षा को लेकर आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। बात करें बिजनेस और व्यापार की, तो बिजनेस और व्यापार को लेकर आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। आप इस समय अपने कार्य क्षेत्र में भरपूर मेहनत करेंगे। आपका आत्मविश्वास इस समय बहुत ही बेहतर देखने को मिलेगा और आज के दिन आपको किए गए कामों में सफलता मिलने जा रही है। बिजनेस और व्यापार को लेकर आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। बात करें यदि आपकी जॉब की, तो जॉब को लेकर आज का दिन बहुत ही बेहतर कहा जा सकता है। आज के दिन आपको जॉब से संबंधित कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। वहीं आज के दिन आपको अधिकारियों से भरपूर सहयोग मिलने जा रहा है। आज के दिन आपके अधिकारी, आपके बॉस किसी भी महत्वपूर्ण काम को लेकर आपसे सहयोग ले सकते हैं, आपसे एडवाइस ले सकते हैं। आज का दिन आपकी जॉब को लेकर बेहतर दिन कहा जा सकता है। बात करें फाइनेंशियल स्थिति की, तो आज के दिन आपको खर्चों पर थोड़ा कंट्रोल रखने की जरूरत है। ऐसे आज के दिन आपको बिजनेस और व्यापार में लाभ मिलने से आपकी फाइनेंशियल स्थिति बेहतर रहेगी, लेकिन आप खर्चों पर नियंत्रण जरूर रखें। वैसे आज के दिन आप थोड़ा जोखिम उठाकर काम कर सकते हैं। जोखिम उठाने से आपको लाभ भी मिलने जा रहा है। बात करें यदि उपाय की, तो आज आप भगवान गणेश को दूर्वा चढ़ाएं। दूर्वा चढ़ाने से आपके कामों में आ रही विघ्न बाधा तुरंत ही दूर हो जाएगी, जिससे कि आज का दिन आपका बेहतर होगा। बात करें यदि शुभ समय की, तो अमृत काल का समय सुबह नौ बजकर सत्तावन मिनट से शुरू होकर ग्यारह बजकर उनतीस मिनट तक रहने वाला है। बात करें विजय मुहूर्त की, तो दोपहर दो बजकर चौदह मिनट से शुरू होकर तीन बजकर तीन मिनट तक रहने वाला है। बात करें यदि राहु काल की, तो राहु काल का समय बारह बजकर तेरह मिनट से शुरू होकर एक बजकर चवालीस मिनट के बीच रहने वाला है। इस समय किसी भी शुभ काम की शुरुआत ना करें, क्योंकि वो काम आपके पूरे नहीं हो पाएंगे। तो दोस्तों, जाना आपने Singh राशि वालों के लिए 23 सितंबर बुधवार का दिन कैसा रहने वाला है।